तीन मार्च के रिवीजन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? एक स्कूल में, एक स्कूल में इस इस अनुपात में इस इस नंबर के लड़के और लड़कियाँ थे, फोर फोर टू और three seven four, four four two और थ्री सेवन फोर। तो बॉयज़ कितने थे? फोर फोर टू और गर्ल्स कितनी थी? Three seven two four. अब बोला है ना कि अब इसके संभावित बड़ी से बड़ी मान बताइए ताकि इन लोगों को प्रत्येक कक्षा में बराबर बराबर बैठाया जा सके। पहले जब भी बड़ा से बड़ा कोई चीज़ पूछता है ना, बड़ी से बड़ी संभावित मान, तो क्या करते हैं उसका एलसीएम एचसीएफ लेते हैं। इसका एचसीएफ करने के लिए इसको क्या करोगे, दो से इसको डिवाइड करते हो अगर, तो दो एक में दो, दो दूना चार हो गया ना, दो दूना चार, दो एक में दो, ऐसे निकल गया। इसको जब दो से डिवाइड करोगे तो कट जाएगा, दो दो से डिवाइड करते हैं तो दो एक में दो, दो आठ सोलह, दो सात चौदह, आठ एक नौ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह एक सोलह। अब ये तो दो से नहीं कटेगा, ग्यारह से कट जा रहा है, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह सत्ते सतहत्तर। अब ये नंबर या तो अब देखिए इसको सिंप्लीफाई किया मैंने तो ये आ गया। अब ये नंबर ग्यारह से नहीं कट रहा है तो ये नंबर जरूर सत्रह से कट रहा होगा। क्या क्या नंबर बचे हैं? दो बचा है, सत्रह बचा है और ग्यारह बचा है। सत्रह से काटोगे सत्रह के में सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन, तो तेरह गुणे सत्रह। एच सी एफ क्या होगा इनका? मैक्सिमम नंबर बताते हैं ना, तो तेरह सबसे बड़ा नंबर क्या हो गया? सत्रह, और फिर दो, तो सत्रह दूना चौंतीस एच सी एफ हो गया इनका। सत्रह भी कॉमन आ रहा है और दो भी कॉमन आ रहा है ना, तो एच सी एफ क्या हो गया? चौंतीस। ग्यारह तो कॉमन नहीं आ रहा है ना, तेरह। चौंतीस से जब इसको डिवाइड करते हो तो क्या रिमाइंडर बचता है? तो चौंतीस से जब इसको डिवाइड करोगे तो सत्रह दूना चौंतीस तेरह बच जाएगा, और जब इसको चौंतीस से डिवाइड करो सत्रह दूना चौंतीस यहाँ ग्यारह बच जाएगा। सम कितना हो गया? चौबीस। इंडिविजुअली डिवाइड करके बताओगे ना भाई, इतने तो लड़कियां बैठ सकती हैं, इतने लड़के, ये बराबर बराबर बैठ सकते हैं, तो चौबीस आंसर आ गया। एच सी एफ निकालने के बाद डिवाइड कर देना था। अब ये वाले क्वेश्चन में देखिए A plus two B minus something है ना, जब इसमें इसको इस मल्टीप्लाई करेंगे तो बी क्या हो जाएगा? टू बी स्क्वायर हो जाएगा और पॉजिटिव साइन के साथ जाएगा। तो ऑप्शन में टू बी स्क्वायर पॉजिटिव आना चाहिए, और यहाँ जब आप बी से मल्टीप्लाई करते हैं, ये बी स्क्वायर है प्लस बी स्क्वायर, ध्यान से समझिए मैंने क्या किया, एक पकड़ लिया रैंडम सा कि टू बी है यहाँ, यहाँ बी है, यहाँ भी टू बी है, यहाँ बी है, तो हर एक फ्रैक्शन में बी भी आ रहा है ना, तो टू बी तो आ रहा है ना, इस फ्रैक्शन में भी बी आ रहा है और इस पूरे में भी बी आ रहा है। तो पहले कुछ कॉमन देखा जाता है कि क्या आ रहा है, अलजेब्रा में कॉमन ही तो देखा जाता है। तो टू बी स्क्वायर यहाँ आ गया और बी स्क्वायर, ये थ्री बी स्क्वायर होना चाहिए एक्सप्रेशन में, जिसमें थ्री बी स्क्वायर होगा, इसमें नहीं है, इसमें टू बी स्क्वायर है, थ्री बी स्क्वायर चाहिए, इसमें भी थ्री बी स्क्वायर है, इसमें भी थ्री बी स्क्वायर है।
अब यहाँ सी से मल्टीप्लाई करते हो तो सी स्क्वायर आ जाता है, क्योंकि ये निगेटिव है, ये निगेटिव पॉजिटिव, और यहाँ निगेटिव है, कोई वैल्यू नहीं है, तो सी स्क्वायर पॉजिटिव साइन के साथ आना चाहिए। तो प्लस सी स्क्वायर तो सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में। सिर्फ एक्सप्रेशन में मैंने ए बी सी को कॉमन लेकर देख लिया कि भाई बी इसमें भी आ रहा है, बी इसमें भी आ रहा है, तो ओवरऑल भी बी आना चाहिए। तो एक बार बी स्क्वायर का फैक्टर देख लिया मैंने, फिर देखा कि सी एक जगह आ रहा है, यहाँ सी स्क्वायर, यहाँ सी स्क्वायर नहीं बन रहा है, तो स्क्वायर टर्म देख लो। ऑप्शंस ध्यान से अगर आप देख लीजिए कि ऑप्शंस में इस ऑप्शन में बी स्क्वायर है ना, तो एक बार देखिए स्क्वायर टर्म, ये देखने की अपेक्षा ये देखना तो आसान है ना, बी स्क्वायर ए बी की अपेक्षा बी स्क्वायर देखना आसान है, तो बी स्क्वायर देख लीजिए। फिर देखा कि सी ऑप्शन में सी स्क्वायर भी है, तो सी स्क्वायर भी देख लीजिए। अब इसको करना है सेवन पॉइंट फोर फोर, अब plus three point seven seven पे बार है और minus two point five five है, तो ऐसे कर सकते हो फाइव फाइव पे बार। अब इसको जोड़ोगे तो सात चार ग्यारह, सात चार ग्यारह एक बारह और तीन और सात दस, यही हो जाएगा ना, सात और तीन दस हो जाएगा, सात और चार ग्यारह एक, सात चार ग्यारह एक बारह दो, सात तीन दस एक ग्यारह ये। अब यहाँ एक नहीं होगा, यहाँ दो पे बार होगा, क्योंकि ये ये भूल जाओ, फोर फोर है ना, फोर पे बार होगा, सेवन सेवन है, इसको सेवन पे बार लिख सकते हो। तो सात और चार ग्यारह, थोड़ा सा लिख लो आगे ऐसे। अब जब जोड़ोगे तो सात चार ग्यारह, सात चार ग्यारह बारह और सात तीन दस एक ग्यारह, तो ये दो आ रहा है ना, अगर इधर भी चार चार बढ़ा दोगे ना तो यहाँ दो दो आएगा, यानी ये दो दो पे बार है, तो दो पे बार माइनस दो दो कर लो ऐसे, टू पॉइंट फाइव फाइव। अब इसको कर लीजिए eleven point two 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 two, two point five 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 five, बारह में से पाँच गया सात, ग्यारह में पाँच गया छः, ग्यारह में से पाँच गया छः, छः दस में दो गया आठ, तो एट पॉइंट सिक्स सिक्स पे बार होगा, यानी एट पॉइंट सिक्स इसको लिख सकते हैं, एट पॉइंट सिक्स पे बार। अब इसको देखिए एट पॉइंट सिक्स हो गया ना, इसको लिख सकते हैं ना छियासी माइनस आठ डिवाइडेड बाई नाइन, तो छियासी माइनस आठ क्या हो गया, सोलह में से आठ गया आठ, अठहत्तर बटा नौ, फर्स्ट ऑप्शन। तीन लगातार विषम संख्याओं का गुणनफल ये है। अब तीन विषम संख्या लगातार उनका गुणनफल ये है, मध्य माध्य संख्या का वर्ग क्या होगा। अब विषम संख्या है तो पता नहीं है क्या हो सकती है, तो टू वन फोर फाइव का आप फैक्टराइजेशन कर दीजिए, पंचों का बीस, पाँच से अगर काटते हैं तो पंचों का बीस, पाँच दूनी दस, पाँच नौ पैंतालीस, चार दो छः, तीन से भी काट दो, पाँच गुणे तीन गुणे तीन का में तीन, तीन चौका बारह, तीन तीन नौ, एक से भी देखो ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह तीन तैंतीस, गुणे तीन गुणे पाँच। अब विषम संख्या है तो ये है ना, पाँच तीन पंद्रह भी अगर इसको कर देते पंद्रह तो भी एक विषम संख्या आ जाता है, तो इतना तो विजुअलाइजेशन होना चाहिए। तो बीच का नंबर क्या आ गया, तेरह आ गया, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन।
ये वाला क्वेश्चन कह रहा है, इसमें कहना एक तार को एक वर्ग के आकार में मोड़ा गया जिसका क्षेत्रफल 576 किसका स्क्वायर है, 24 का स्क्वायर होता है 576। तो यानी वर्ग का क्या हो गया, <clears throat> साइड क्या हो गया 24, तो चार साइड होता है ना, तो ये क्या हो गया, वर्ग की चार भुजाएं होती है, टोटल ये टू पाई आर के इक्वल हो गया, क्योंकि अब इसको आप क्या कर रहे हो, गोलाकार तार में मोड़ रहे हो। अब बोला तार का क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ से आर की वैल्यू पाई गुणे चौबीस गुणे चार गुणे चौबीस गुणे चार बटे टू पाई हो गया, गुणे टू पाई हो गया, तो दो दो चार खत्म हो गया, ये एक पाई तो एक पाई से कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे देखिए चौबीस चार आ रहा है, यहाँ पे बाईस है, तो एक बार जब दो से काट दोगे यहाँ, चूंकि सारी वैल्यूज ऐसे आ रही है कि डिजिट्स में आ रही हैं, दो से जब इसको काट देते हैं तो यह बारह गुणे चार गुणे चौबीस और ऊपर सात बज जाएगा, डिनोमिनेटर में ग्यारह बज जाएगा, यहाँ चौबीस है ना। अब या तो इसको सॉल्व कर लीजिए, बारह गुणे चार गुणे चौबीस गुणे सात, क्योंकि पाई बटा बाईस बटा सात, सात ऊपर चला गया, तो बड़े वाले नंबर्स को पहले मल्टीप्लाई कर लो, बारह चौक अड़तालीस आठ चार, बारह दूना चौबीस। अच्छा यूनिट डिजिट सबके अलग हैं, तो दो चौका आठ, चार आठ, देखिए दो चौका आठ, आठ चौका बत्तीस, दो दो सात चौदह चार, तो यहाँ फोर हो गया, डिनोमिनेटर वन हो गया, तो, तो ये तो फोर आना चाहिए ना, आ नहीं रहा है। चलो गुणाई कर लो, बारह चौक अड़तालीस आठ चार, बारह दूना चौबीस और चार अट्ठाईस, फिर इसको कर दो सात चौक अट्ठाईस, सा, सात से कर दीजिए, सत आठ छप्पन छः पाँच, सत आठ छप्पन पाँच इकसठ एक छः, सात दूना चौदह और छः बीस। अब इसको चार से भी करना है, चार से जब करोगे ना तो सोलह चौका चौंसठ हो जाएगा, जीरो ऐसे हो जाएगा, डिनोमिनेटर में ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सात बार में जाएगा, एक ही ऑप्शन हो गया। मुकेश ने कंपनी में इतना रुपए का इन्वेस्ट हुए, सात परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज किया जाए, तीसरे वर्ष में ब्याज की गणना बताइए। तीसरे वर्ष के लिए ब्याज की गणना फॉर द थर्ड ईयर, सिर्फ केवल तीसरे साल के लिए बोला है क्या, इसको स्किप करो, कराते हैं। अगर केवल तीसरे साल के लिए बोला है तब तो कठिन होगा, तीनों साल के लिए बोला होता तो निकाल लेते। क्या होता है formula, three A dot dot होता है, थ्री ए स्क्वायर और फिर ए क्यू। अब देखिए ये दो स्थान तक जाते हैं, इसको दो लिख लो, इसको भी दो, तो सात का अगर तीन से गुणा करोगे तो इक्कीस हो गया, सात सत्ते उनचास, उनचास गुणे जब तीन करोगे और यहाँ ए क्यू सात का क्यू थ्री फोर्टी थ्री होता है, तो लास्ट में फोर्टी थ्री आएगा, और तीन नौ सत्ताईस सात दो, तीन चौका बारह दो चौदह। अब ये तीन आगे जुड़ जाएगा तो ये सात में जुड़ेगा तो ये एक सौ पचास हो गया, तो ये पाँच जीरो आ गया, और ये एक आगे चला जाएगा तो बाईस हो गया।
ये वैल्यू आएगी। ठीक कर रहे हैं, तीनों सत्ताईस सात दो, तीन चौका बारह और दो चौदह, यहाँ से तीन जब आगे गया तो एक सौ पचास पंद्रह हो गया, वन फाइव जीरो, ठीक तो है। अब देखो इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो इसको इसके साथ ले लोगे ना, तो क्या वैल्यू आ जाएगी, इसका तीसरे साल का ब्याज क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा ना। ठीक, माइनस करना पड़ेगा लग रहा है तब इतना, क्योंकि मल्टीप्लाई करें तो बाईस सौ के लमसम में आंसर आता है, ये नहीं है, यानी केवल तीसरे साल का पूछा है। अब दो साल का कितना हो गया, फोर्टीन पॉइंट सात सात चौदह और फोर्टीन का स्क्वायर के सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन, ये दो साल का हो गया, ये तीसरे साल को घटा दो, डबल जीरो करके फोर थ्री हो गया, दस में से नौ गया एक, यहाँ जीरो हो गया, बाईस में से आठ, आठ चार बारह हो गया ना, यही वैल्यू आ जाएगी, जीरो वन फोर थ्री, यहाँ फोर थ्री होगा, तो ये हो गया वैल्यू। और ये दशमलव में आ रहा है ना, और आप यहाँ जब मजा मटा मल्टीप्लाई करेंगे सिर्फ डिजिट देख लीजिएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी D option eight zero one four three. इस तरह का जब भी क्वेश्चन बोलता है ना, ए की पावर एम माइनस, इसको इस फॉर्मेट में पहले बनाते हैं, ए की power M minus one and A की पावर एन माइनस वन, इस फॉर्मेट में बनाते हैं, और फिर एम और एन, इसका अगर एच सी एफ ले लो तो ये पूरी संख्या का क्या होता है, एम और एन का अगर आप एच सी एफ ले लीजिए तो ये पूरी संख्या का एच सी एफ हो जाएगा एम एन का एच सी एफ, यानी H C F of M N small M N small N और माइनस वन, यही होगा। अब जैसे इसको मैं इस फॉर्मेट में बनाता हूँ तो थ्री का स्क्वायर है ना, थ्री का स्क्वायर कॉमन ले लो, क्या हो गया, थ्री की power twenty seven minus one. दूसरी चीज़ क्या बोली है, पहली चीज़ हो गई, दूसरी चीज़ कही है, यहाँ अगर थ्री स्क्वायर कॉमन लेते हो तो क्या हो गया, थ्री की power thirty six minus one. अब क्या करना है, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी सेवन कैल्शियम क्या हो गया, नौ चौका छत्तीस, एच सी एफ छः चार हो गया ना, थर्टी सिक्स ट्वेंटी सेवन का एच सी एफ क्या हो गया, चार, नौ, नौ चौका छत्तीस, नौ थ्री सत्ताईस, तो नौ हो गया। तो थ्री की पावर नाइन माइनस वन एक फैक्टर आएगा, और थ्री स्क्वायर ये कॉमन आ रहा है ना, ये भी थ्री स्क्वायर कॉमन आ रहा है ना, तो ये थ्री स्क्वायर भी लेंगे, तो पूरी वैल्यू क्या होगी, थ्री की power eleven minus three square. चूंकि ऑप्शंस मैं देख रहा हूँ तो थ्री की power eleven minus three square यानी नौ, इसको नौ लिख सकते हो। तो अगर बाहर कोई चीज़ कॉमन आ जाती है तो ये एच सी एफ में हम लोग क्या लेते हैं, जो कॉमन है सिर्फ उसी को लेते हैं ना, तो एल सी एम में क्या लेते हैं, जो कॉमन है वो भी लेते हैं, जो कॉमन नहीं है वो भी लेते हैं। तो एच सी एफ इसीलिए ऑलवेज क्या होता है, डिविज डिवाइड करता है एल सी एम को। एल सी एम क्या होता है, always divisible by H C F, ये ऑलवेज होता है। ये भी एक प्रॉपर्टी है, इस पर भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं।
ये नंबर ये नंबर का महत्तम समापवर्तक पूछ रहा है एक्स क्यू माइनस एट। अब देखो यहाँ से निकल जा रहा है ना एक्स माइनस टू, तो जिस ऑप्शन में एक्स माइनस टू होगा वही आंसर हो जाएगा। एक ही ऑप्शन है जिसमें एक्स माइनस टू है। इस तरह का जब भी क्वेश्चन आता है साइन थीटा फिर अल्फा फिर जो भी हो, मान लो साइन अल्फा है फिर साइन बीटा है, ऐसे करके एन सो वन हो रहा है ना, तो और divided by same theta cos cos alpha plus cos beta ऐसे करके जब आ रहा है, और ये सब एपी में हो, अगर ये सारी चीज़ें क्या हो एपी में हो, तो फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ से टेन निकल जाता है क्योंकि ये साइन है और ये कॉस है, टेन हो जाता है टेन, और ये क्या हो जाता है theta plus alpha plus something divided by जितने भी टर्म्स होंगे, थीटा हो गया, अल्फा हो गया, बीटा हो गया, जितने भी टर्म्स है ना divided by number of terms. मान लो एन टर्म तक अगर जा रहा है, एपी में कितने टर्म होते हैं, एन अगर टर्म्स हैं तो सबका क्या करेंगे, सारे एंगल्स का सम करेंगे और डिवाइड बाई एन कर देंगे। वो सम वाला फॉर्मूला मत लगा देना कि two A plus N minus one into D. जैसे ये फॉर्मूला, इसमें अगर मान लो ये थीटा थ्री थीटा और फाइव थीटा ये एपी में है, तो ये फॉर्मूला मत लगाने का टू ए यानी two theta plus N minus one, तीन टर्म है और डी, क्योंकि एक टर्म ये हो गया और एक टर्म, और डी क्या है टू थीटा है, तो जब ये फोर थीटा और ये थीटा सिक्स थीटा हो गया, और बाई थ्री करोगे तो भी आ जाएगा। एपी का फॉर्मूला भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एपी का भी फॉर्मूला लग जा रहा है, क्योंकि टू ए क्या हो गया two theta plus N minus one into D की वैल्यू क्या है टू थीटा है, और एन क्या है तीन टर्म है, तीन ही तो टर्म है यहाँ से, three minus one two, two two जो फोर प्लस टू सिक्स, सिक्स हो गया ना, सिक्स थीटा बताया ना, divide by number of term से डिवाइड करना है, तो नंबर ऑफ टर्म्स तीन है तो डिवाइड कर दोगे तो, तो नहीं होगा ना, टू टू जब फोर टू सिक्स हो गया, डिवाइड बाई थ्री करोगे तो टू थीटा आ जाएगा, नहीं होगा, ऐसे नहीं करना है, यही करना है बस एंगल्स का सम करके divide by number of terms कर देना है। जैसे यहाँ एंगल्स का सम कर दो, थीटा प्लस थ्री थीटा और फाइव थीटा, इनका सम नाइन थीटा हो गया, और डिवाइड बाई क्या करना है थ्री करना है, थ्री कर दोगे तो क्या आ जाएगा थ्री थीटा, यही टेन के साथ लग जाएगा टेन थ्री थीटा। एक तांबे के तार को मोड़कर एक समबाहु त्रिभुज बनाया गया है ना, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है root three by four time side square, side का स्क्वायर, मान लो साइड ए है, अब ये बोला है इसकी एरिया ए कितनी है one two one root three, तो रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, टू मल्टीप्लाई बाई इलेवन क्या हो गया साइड हो गया, भाई यहाँ से तो इलेवन निकल गया, यहाँ से टू निकल गया। उसी तार को मोड़कर एक वृत्ताकार, अब ये एक साइड है, इसका तिगुना करोगे तो तीन साइड हो जाएगा, और ये टू पाई आर के इक्वल होगा, तो बाईस बटा सात होता है ना, पाई को लिख दो बाईस बटा सात, तो ये दो कैंसिल हो गया बाईस से पूरा, सात गुणे तीन बटा इक्कीस, इक्कीस बटा दो, ये रेडियस हो गया। वृत्त का क्षेत्रफल बताइए, अब सारी डिजिट्स हैं, यानी बाईस बटा सात गुणे पाई की वैल्यू बोली नहीं है तो यही ले लेंगे, क्योंकि यहाँ बाईस बटा सात लिए हैं ना तो यहाँ भी ले लेंगे। रेडियस का स्क्वायर इक्कीस का स्क्वायर करोगे दो गुणे दो दो से ये खत्म हो गया, ग्यारह बच गया, ग्यारह का मल्टीपल आंसर होना चाहिए। तो पाँच, देखो छः तीन नौ नहीं हो रहा है, सत्तर के इक्कीस कर लो, तभी दो बचा है ना, ग्यारह तीन और इक्कीस बचा है, तो ग्यारह और तीन इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एक दो एक तीन और फिर दो और गुणे एक तीन कर देंगे, तीन एक में तीन, तीन तीन नौ, तीन दूना छः, इसको जब दो से करेंगे दो तीन छः, दो चौका आठ, दो सात चौदह, टू फोर सिक्स आएगा, एक ही ऑप्शन है। तो मैं मल्टीप्लिकेशन करने अब इजी है तो मल्टीप्लिकेशन एक सेकंड लगा के कर लेता हूँ। Root two plus root eight plus root thirty two plus and so on. अब रूट टू अगर कॉमन ले लेंगे इसमें तो क्या हो गया, one plus two root two, इसको टू रूट टू लिखते हैं ना, इसको क्या लिखते हैं, थ्री रूट टू लिखेंगे, तो तीन दिया नौ चौका छत्तीस, ये नहीं होगा, ये रूट एटीन है प्लस रूट थर्टी टू है और प्लस एंड सो ऑन है। तो इसको करोगे तो नौ दूना अठारह हो गया ना, इसको लिखोगे तो चार हो गया कर दो तो चार चौका सोलह दूना बत्तीस, तो वन टू थ्री कॉमन हो गया ना, यहाँ से वन कॉमन हो गया, यहाँ से टू कॉमन हो गया, यहाँ से थ्री कॉमन हो गया, इसको लिख सकते हैं ना one into root two four. कितने टर्म्स तक हैं नहीं पता है, एन टर्म्स हैं, तो इसका फॉर्म सम क्या होता है, N into N plus one by two, ये तो होता है सम। और रूट टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई है तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, डिनोमिनेटर में डिवाइडेड बाई रूट टू आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में, सी ऑप्शन में। साइन तीन हज़ार डिग्री है, अब तीन हज़ार डिग्री को कैसे जाएंगे, तो तीन सौ साठ का दस गुना क्या होता है, छत्तीस सौ हो जाता है। हमको उसी के पास जाना है, ऐसा करते हैं ना, तीन सौ साठ का अठारह का लिख लो, तीन सौ साठ का अगर सत्तर के इक्कीस, सात बार आठ के चौबीस, आठ बार अगर ले जाओ, क्योंकि नौ सत्ताईस बहुत पास हो जाएगा। देखो नौ से मल्टीप्लाई करो, नौ छः चौवन चार पाँच, नौ तिरी सत्ताईस पाँच इकतीस, बड़ा नंबर हो गया। आठ से मल्टीप्लाई करो, आठ छः अड़तालीस, आठ चार, आठ तिरी के चौबीस, चार अट्ठाईस, और ये जीरो। ये तीन हज़ार में से कितना, बीस ले लोगे तो उनतीस और एक कर दोगे तीस, तो sine three sixty multiply by eight plus one twenty, ये वैल्यू आ गई ना। अब three sixty plus theta first quadrant में चला गया ना भाई, एक क्वाड्रेंट ऐसे हो जाता है पूरा कंप्लीट करने पर, एक quadrant first quadrant three sixty degree. अब तो जब भी मल्टीप्लाई थ्री सिक्सटी प्लस यही तो होगा पूरा, यहाँ से मान लो स्टार्ट किए होगे और यहाँ तक जाओगे तो क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी। रुकिए, जब आप स्टार्ट करते हैं एंगल तो यहाँ से करते हैं ना, थ्री सिक्सटी हो गया ये पूरा, और plus first quadrant, basically first quadrant होगा, थ्री सिक्सटी प्लस है ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट साइन वन ट्वेंटी, इसको लिख सकते हैं ना थ्री सिक्सटी प्लस थीटा, यानी पहला क्वाड्रेंट हो जाता है। ये ये क्या होता है थ्री सिक्सटी माइनस थीटा, और ये होता है थ्री सिक्सटी प्लस थीटा। यहाँ से जब चलोगे तो यार थ्री सिक्सटी प्लस थीटा हो गया, आगे जब चले जाओगे तो कुछ नहीं करना है, ये साइन नाइन वन नाइन्टी की वैल्यू बस बता दो। तो साइन वन नाइन्टी की वैल्यू क्या हो गया, वन ट्वेंटी की वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू आती है कॉस ऑफ थर्टी डिग्री, क्योंकि नाइन्टी प्लस थीटा हो जाएगा ना ये, तो साइन नाइन्टी प्लस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा हो जाता है। अब एक चीज़ और ध्यान देना है सर, यहाँ साइन चेंज नहीं किए हैं, लेकिन यहाँ तो चेंज कर दिए हैं साइन, तो नाइन्टी वाला हो या नाइन्टी का ऑड मल्टीपल हो, या फिर जैसे नाइन्टी का ऑड मल्टीपल मान लो दो सौ सत्तर हो गया, एक नाइन्टी हो गया, एक दो सौ सत्तर हो गया, एक नौ सत्ताईस, नौ पच्चीस पैंतालीस, ये वाले ऑड मल्टीपल्स में क्या होता है, साइन कॉस में चेंज हो जाता है, टेन कॉट में चेंज होता है, सेक कोसेक में चेंज हो जाता है। लेकिन इवन मल्टीपल है ना, ये 90 का इवन मल्टीपल है, यहाँ चेंज नहीं होगा, साइन साइन में ही रहेगा और 120 डिग्री आ जाएगा। तो आ गया answer root three by two. एक दुकान ने अपना, दुकानदार ने अपना माल अंकित मूल्य से आधे दाम पर बेच दिया, जिसे सत्तर परसेंट की हानि हुई। यदि इसे अपना माल अंकित मूल्य पर ही बेचा होता तो कितनी अंकित मूल्य सौ थी, पचास परसेंट पर सेल कर दिया, ये मार्क प्राइस है, तो सत्रह परसेंट की हानि हुई। तो मान लो कि हानि कैसे रिलेट करता है, सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से रिलेट करता है ना, कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस और मार्क प्राइस। मान लीजिए कि पचास सौ परसेंट मार्क प्राइस था, पचास में सेल किया, ये सेलिंग प्राइस है, तो कितने की हानि हुई है, सत्रह परसेंट की हानि हुई है। यानी मान लो सौ यूनिट है, सी एस एम लगा देते हैं, ये सौ है, ये पचास पे बेचे तो सत्रह की हानि हुई है, यानी ये पचासी परसेंट की वैल्यू है ना, नहीं तिरासी हो गया ना, तिरासी सात नब्बे दस सौ, तो सौ की वैल्यू बता दो, सौ परसेंट की वैल्यू। तो ये मैं परसेंट भूल गया क्योंकि यहाँ परसेंटेज परसेंटेज कैंसिल हो गया, ये कॉस्ट प्राइस है, ये पूरा सेलिंग प्राइस हो गया, ये मार्क प्राइस। मान लीजिए कि सौ है, सौ मान लिए, सौ यूनिट, बस अब यहाँ से निकाल लो, रेशियो बता देना, उसकी लाभ प्रतिशतता बताइए अगर वो मार्क प्राइस पे ही सेल करता है, यानी इस सौ की सौ पे ही सेल करता है तो सौ से सौ कैंसिल हो जाए, पचास से सतासी कितना बढ़ गया, thirty seven by fifty multiply by सौ, इसको डबल कर दोगे तो छाछठ हो गया ना, सत्रह परसेंट है ना, तो यहाँ तिरासी होगा, या क्या हो गया तिरासी, तो यहाँ भी तैंतीस आ जाएगा, तो बाईस तैंतीस दूना छाछठ, ये वैल्यू आ गई। तो यहाँ सौ मान लेना। एक व्यक्ति अपनी यात्रा का इतना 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 भाग, एलसीएम ले लो चार और दो का, तो चार ही हो गया, चार का एक बटा चार भाग पच्चीस की स्पीड से गया है। बचे हुए शेष यात्रा, अच्छा नहीं दिया है, यात्रा का एक बटा दो है, यानी चार का एक बटा दो हो गया, ये कितने की स्पीड से गया, चालीस की। तो लिख लो टोटल यात्रा तो चार है, एवरेज स्पीड पूछा है, पूछा क्या ये भी देख लिया करिए, पूछा है टोटल एवरेज स्पीड क्या होता है, total distance upon total time, एक बटा पच्चीस, डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर दोगे तो टाइम मिल जाएगा ना। डिस्टेंस अपॉन स्पीड करने पे क्या मिलता है? टाइम मिलता है। डीएस हम लोग बोलते हैं ना, डीएस डिस्टेंस हम डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो जाता है। फिर टू अपॉन फोर्टी, और जो बचा होगा नहीं पता है। शेष यात्रा का पचास, शेष या, यात्रा का शेष भाग पचास की स्पीड से गया है। दो एक तीन एक बच गया था, उसको पचास की स्पीड से गया था। टोटल टाइम यहाँ कितना लग गया? एलसीएम काट दो, यहाँ पच्चीस हो गया ना, पच्चीस चौका सौ। एलसीएम क्या हो गया? ये वन बाई ट्वेंटी हो गया, इसको वन बाई ट्वेंटी लिख सकते हैं। तो पच्चीस और बीस का एलसीएम क्या होता है? सौ हो गया, सौ ही मान लो। पच्चीस चौका सौ, तो यहाँ चार हो गया, फिर यहाँ बीस पच्चीस सौ, ये दो हो गया, ऊपर तो सौ चला जाएगा तो ये चार सौ हो गया, और ये चार पाँच दो छः पाँच ग्यारह, डिनोमिनेटर में इलेवन हो गया, तो इलेवन तो आएगा और यहाँ जीरो आना चाहिए, तो सात में सात छः तेरह नहीं है, छः के में छः चार दस हो गया, छः के में छः छः बारह नहीं हुआ, चार के में चार चार आठ ये भी नहीं हुआ। तो बस ये सिर्फ मैंने क्या किया, जीरो के लिए निकाल दिया यूनिट डिजिट देखकर। एक और तरीका था, यहाँ यहाँ क्या करते, स्पीड्स का रेशियो ले लेते तो भी वही बात होता, आपको ऐसे करना ही पड़ेगा, आप ऐसे ही कर लिया करो ये, क्योंकि स्पीड का अगर एलसीएम ले लोगे ना, एस वन एस टू और एस थ्री का अगर एलसीएम ले लोगे तो भी टोटल डिस्टेंस मिल जाएगा, लेकिन वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, कई सवालों में वो यूज भी हो जाता है जहाँ टोटल डिस्टेंस नहीं गिवन हो, not given. यहाँ आप चूंकि गिवन नहीं ना था तो यहाँ निकाल सकते हैं ना। और कई सवाल ऐसा होता है जहाँ एकदम नहीं बता सकते हैं आप, शेष यात्रा बोल देता कि शेष यात्रा का इतना, फिर शेष यात्रा का इतना, तो वहाँ फिर ऐसे ही करते हैं। यहाँ शेष यात्रा नहीं बोला था। पंद्रह मिनट के बाद सुबह में, अब ये वाला क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ के सॉल्व करना था कि इंग्लिश जब तक नहीं पढ़ेंगे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। ए और बी प्रत्येक के पास एक निश्चित संख्या में संतरे हैं। ए कहता है कि मेरे पास, अब देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ए बी ले लो। ए से, अब इसको ऑप्शन से करना पड़ेगा। ऑप्शन में कह रहा है कि ए यदि तुम मुझे दस संतरे दे दो, ए बी से कहता है कि तुम मुझे दस संतरे दे दो तो मेरे पास तुम्हारे बच्चे संतरे के दोगुना संतरे हो जाएंगे। तो मान लिया कि पैंसठ संतरा है बी के पास, अच्छा ए के पास पैंसठ संतरा है, तो ये बी से दस लिया होगा तो बी के पास पचपन होगा, तो पैंसठ तो हो नहीं सकता है ना क्योंकि ऑड नंबर है। एक बार इवन देखो तो पचास हो गया, पचास अगर मान लेते कि ए के पास पचास संतरा है, तो ये तो तब पहला केस बोला था, केस वन। केस वन कह रहा है कि बी से कि यदि तुम मुझे ए बी से कहता है यदि तुम मुझे दस संतरे दे दो, यानी बी दस संतरे इसको दिया है तभी तो इसके पास पचास है, दस संतरे दे दो तो यानी अभी बी के पास देखो करंटली ए के पास पचास संतरे है, बोल रहा है पहले स्टेटमेंट से कि अगर तुम मुझे बी से कि दस संतरे दे दो, यानी अभी इसके पास दस संतरा हो गया, तो मेरे पास तुम्हारे बचे संतरे के दोगुना संतरे हो जाएंगे, तब इसके पास तीस होगा तभी तो इसके पास साठ है, अब बी के पास अगर तीस संतरा है, जो कि है नहीं, ओरिजिनली इसके पास चालीस था, अब तीस तो हम लोग निकाले ना, ओरिजिनली कितना था? ओरिजिनली इसके पास चालीस संतरे थे। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि अगर बी केस टू, अगर बी कहता है, बी उत्तर देता है, यदि तुम मुझे दस संतरे दे दो, यानी ये इसको दस संतरे दे दे, यानी इसके पास चालीस ही था, अब पचास करवा दे, ओरिजिनली चालीस था ना बी के पास, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सवाल है, दस और दे दो पचास हो गया, तो तुम्हारे पास बचे संतरे को संख्या बराबर, यानी इसके पास पचास था, इसके पास भी पचास हो जाएगा। तो पहले इसके पास कितना था, पचासी था ना, दस इसको दे दिया, इसके पास चालीस था तो पचास हो गया, तो बचे संतरे के बराबर संतरा हो गया, तुम्हारे पास बचे संतरे के बराबर संख्या में हो जाएगा। ये तो सही है, पचास सेटिस्फाई कर जा रहा है, पचास सेटिस्फाई कर जा रहा है। ये ऑप्शन सत्तर भी सेटिस्फाई कर रहा है, देखिए कैसे। मान लीजिए ए के पास सत्तर संतरे हैं, ए और बी, ए के पास कर, पहले कितने संतरे हैं, सत्तर, सत्तर इधर लिख लो। अब बोला कि दस इससे ले लो, यानी ये अस्सी हो गया तो ये चालीस था। भाई पहला स्टेटमेंट के हिसाब से दस इससे ले लिया है तो अस्सी हो गया ना, तो इसके पास चालीस हो गया, क्योंकि कह रहा है दोगुना संतरे हो गए। तो इनिशियली इसके पास कितना था, इनिशियली इसके पास तीस होगा, दस इससे लिया है ना, तो इनिशियली इसके पास पचास होगा। ध्यान से समझना, इनिशियली इसके पास माना मैंने सत्तर है, ऑप्शन से ए के पास कितने संतरे, ऑप्शन मान लिया सत्तर। अब दस इससे जब ले लोगे तो ये अस्सी हो गया, तो दस इससे अस्सी का आधा चालीस होता है ना, ये चालीस कब है, ये आधा हो गया है। <clears throat> ये चालीस कब है, जब ये दस संतरा दिया है तो इसके पास पचास होगा। अब बी के पास पचास संतरा है, दूसरा केस बोल रहा है ए और बी, बी उत्तर देता है यदि तुम मुझे दस संतरे दे दो, यानी पचास से इसको साठ करवा दे तो तुम्हारे संतरे के बराबर संतरे मेरे पास हो जाएंगे, तो ये भी तो साठ ही हो गया है। दोनों क्वेश्चंस में ऑप्शन यहाँ सेटिस्फाई कर रहे हैं। चार पाँच परसेंट से इंक्रीज होता है, जब भी सक्सेसिव इंक्रीज होता है ना, तो या तो ऐसे कर लो कि पच्चीस, चार परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू एक बटा पच्चीस होती है, तो फिर इसको छब्बीस बटा पच्चीस करने के बजाय मैं क्या करता हूँ ना, एक सौ से एक सौ चार हो गया ना, तो point zero one one point zero one four, और ये गुणे वन पॉइंट जीरो फाइव, यही तो हो गया भाई। सौ एक सौ चार बटे सौ करोगे तो इसको वन पॉइंट जीरो, एक सौ पाँच बटे सौ करोगे तो वन पॉइंट जीरो फाइव, और ये क्या है वन सेवन फाइव, ये जीरो भूल भी जाइए। ये किसका मल्टीपल है, तेरह बटे एक सौ चार, तेरह नवा एक सौ सत्रह, इक्कीस पाँच एक सौ पाँच। आंसर सात का मल्टीपल होगा, आंसर आठ का मल्टीपल होगा, आंसर पच्चीस का मल्टीपल होगा, क्योंकि यहाँ पच्चीस निकल रहा है, पचहत्तर निकल रहा है, पाँच ये भी ले लोगे ना, देखो ये पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस है, यहाँ भी पच्चीस है, आंसर कंप्लीटली पच्चीस पचास दो सौ का मल्टीपल होगा, ये तो गलत हो गया।
सात का मल्टी, तेरह का मल्टीपल देख लो, छोड़ो, आसान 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 है। तेरह का में तेरह, पाँच, तेरह चौका बावन, और ये तो पहला तो गलत हो गया, ये भी तेरह पचे पैंसठ, तेरह छः अठहत्तर, तेरह आठ एक सौ चार, तेरह का में तेरह और छः, तेरह चौका बावन और ग्यारह, तेरह आठ एक सौ नहीं हुआ, तेरह का में तेरह और तेरह सत्ते इक्यानवे हो गया, तेरह का में तेरह छः हो गया ना, तेरह पचे, तेरह चौका बावन नौ हो गया और तेरह सत्ते इक्यानवे बन गया, ये डी ऑप्शन हो गया। तेरह का मल्टीपल चेक कर लिए हैं, मल्टीपल ही देखना होता है इस ऑप्शन में। अब तेजी से मल्टीपल क्या होता है, प्राइम नंबर्स का मल्टीपल फट से देख लिया करिए। पच्चीस सौ चीज़ का मल्टीपल कई बार देखने में दिक्कत होती है क्योंकि यहाँ ऑप्शंस काफ़ी क्लोजेस्ट है। ये पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस है, ये दशमलव खा भी तो जाएगा इसके जीरोस को, तो ये पाँच का मल्टीपल ना देखना है यहाँ पे, पाँच का मल्टीपल देखना थोड़ा ट्रिकी हो जाएगा क्योंकि ये दशमलव है, ये जीरो है, अभी ये सौ सौ जब होगा ना तो ये पच्चीस को भी खाएगा, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ यहाँ सिर्फ प्राइम नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन देखना है। तो प्राइम नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन मल्टीपल देखना ऑप्शंस में क्या होता है, बेहतर होता है, ये कॉन्सेप्ट है। चार कुर्सियाँ तीन में जो कीमत है, पांच कुर्सियाँ दो में जो कीमत है, तो बताओ। अब लिख लो चार कुर्सी और तीन मेज, यानी एम लिख लो कुर्सी से तीन। हमको क्या पूछा है, एक कुर्सी तो मेज वाले को हटाना पड़ेगा, मेज क्या है यहाँ दो है, यहाँ क्या है कुर्सी पाँच है और यहाँ value one seven five zero है। अब यहाँ दो है यहाँ तीन है, तो ऊपर वाले में दो से मल्टीप्लाई करोगे तो ऊपर वाला आठ हो गया, नीचे वाले में तीन से मल्टीप्लाई करो ये पंद्रह हो गया, ऊपर वाले में दो से इसको भी मल्टीप्लाई करो, जो इससे करे वो इससे कर दो, क्योंकि मेज को तुमको फिक्स बनाना है ना। तो यहाँ बयालीस सौ हो गया और नीचे वाले में तीन से करना है, पंद्रह की हो तो इसको भी तीन से करो तो सत्रह तीन इक्यावन, तीन पाँच पंद्रह, पाँच एक सत्रह तीन इक्यावन एक बावन, ये हो गया। डिफरेंस इसका क्या हो गया आठ सात पंद्रह, यहाँ डिफरेंस कितना हो गया दस पचास, यही हुआ ना, दस ऐड कर दोगे तो बावन पचास, तो सात से कटोगे तो इक्कीस, सात एक सात तीन, सत्रह पाँच एक सौ, सात पाँच पंद्रह, सात एक सौ पाँच होता है ना। तो एक की कीमत क्या हो गई, एक यूनिट कीमत डेढ़ सौ हो गई, तो डेढ़ सौ आंसर में है ही। ए बी व्यक्तिगत रूप से कार्य करते हैं, ए अट्ठारह दिनों में एक कार्य को पूरा कर रहा है, बी तीस दिनों में एक कार्य को पूरा कर रहा है, ये अल्टरनेटिवली वर्क कर रहे हैं। पहले ए कर रहा है, पहले कौन कर रहा है ए। पूछा है कि ए बी एक साथ काम करना शुरू किया, अच्छा काम एक बी साथ में किए हैं, तो पहले ए व्यक्तिगत रूप से कार्य को क्रमशः इतना इतना दिनों में पूरा करते हैं, ये अल्टरनेटिव नहीं, व्यक्तिगत यानी अकेले अकेले इतना दिनों में करते हैं। तो एलसीएम ले लो, इनका एलसीएम ले लोगे तो पता चल जाएगा ना, तीस तिया नब्बे, अठारह पचे नब्बे। एलसीएम के लिए सबसे बड़े का मल्टीपल देखते हैं, जो सबसे बड़ा नंबर होता है ना उसी का मल्टीपल देखते हैं, बड़े का, बड़ी नंबर का क्या देखते हैं मल्टीपल, और ये भी देखते रहते हैं कि जो छोटा सेटिस्फाई कर दे उसको। तो अठारह पचे नब्बे हो गया, ये टोटल वर्क हो गया।
ए बी साथ करना शुरू किया, इसकी एफिशिएंसी क्या हो गई? एफिशिएंसी अठारह पचास नब्बे, तीस तीन नब्बे। कुछ दिन तक कार्य किए होंगे टी डेज़ तक, ये तो टी पे भी रख के सॉल्व कर लेना। कार्य पूरा होने से पहले छोड़ दिया है, बोला लेकिन ए सोलह सही दो बटा तीन दिन पहले कार्य छोड़ दिया काम, तो इतना दिनों का काम बी किया होगा ना, बताओ। ये इतना दिन ए छोड़ दिया है कार्य करना, इतना दिनों पहले ही छोड़ दिया, तो इतना दिन ए का कार्य कितना हुआ भाई? ए पाँच यूनिट की एफिशिएंसी से इतना दिन कार्य करता तो कितना करता? सोलह तीन अड़तालीस, दो पचास, पचास बटा तीन हो जाता ना। और ये दिन दिन निकाले तो पचास बटा तीन और पाँच यूनिट के हिसाब से इतना टोटल वर्क अब अकेले बी करेगा, यही कहोगे ना, तो डिवाइड बाई तीन करोगे या फिर टोटल वर्क में ये ऐड कर दो, क्योंकि एक पूरा काम नब्बे दिन का था, अब नब्बे यूनिट का, अब एक्स्ट्रा ये यूनिट बच गया ना, अब इस सबको बी को, बी अकेले शुरुआत से लगा है, इतना यूनिट काम करना पड़ेगा उसको, बचा हुआ यहाँ रिमेनिंग वर्क कॉन्सेप्ट लगाते हैं कि भाई नब्बे यूनिट वर्क तो ए किया, बी किया ही, बी ने नब्बे यूनिट वर्क किया ही, साथ साथ इतना ए का बचा हुआ काम भी किया, तो तीस दिन का काम तो ये कर लिया, तीस यूनिट है तो तीन यूनिट पर एक एफिशिएंसी से तीस दिन यहाँ निकल गया, और यहाँ जब डिवाइड करोगे तीन से तो पाँच पचे पच्चीस, ढाई सौ बटा नौ दिन यहाँ हो गया और तीस दिन यहाँ हो गया। ये टोटल दिन कार्य किया, किया बी, टोटल बी का कार्य है, बी के दिन है, कार्य नहीं है दिन है। अब देखिए, अब बोला है कि ए कितना दिन ए पहले कार्य छोड़ा था या फिर ए कितने दिनों तक कार्य किया था। अगर ए बी मिल के करते तो कितना दिन में करते? पाँच तीन आठ, नाइन्टी का आधा कर दोगे तो forty five, forty five by four days में करते। लेकिन अभी इतना दिनों में हुआ है तो घटा दो, क्योंकि एक्स्ट्रा दिन लगे होंगे ना, तो इसमें से घटा दो, टू फाइव जीरो बटे नाइन प्लस थर्टी और माइनस कर दो इसको, नौ चौका छत्तीस, एलसीएम हो गया ना, तो पच्चीस चौका सौ, सौ ये हो गया, एक ये हो गया, नौ पचे पैंतालीस, नौ चौका छत्तीस, तीन सौ साठ, नौ पचे पैंतालीस, ये हो गया। और इसका एलसीएम छत्तीस गुणे तीस डिवाइड बाई छः। इसको रिमेनिंग वर्क कॉन्सेप्ट से ना करने के बजाय ना टी मान के सॉल्व करिएगा। हम बोले थे ना कि टी मान के करना, चूँकि नया ट्राई कर लिए हैं, या टी मान के सॉल्व करना है, कितना टी डेज मान के कि टी डेज कार्य किया है, फिर बचे हुए कार्य को इतना देर, नहीं तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। बहुत अच्छा सवाल है। तो जब भी इस तरह का आ जाए ना कि इतना दिन पहले काम छोड़ दिया है और ये फ्रैक्शन में था सिक्सटीन टू बाई थ्री, तो चूंकि फ्रीक्वेंट अगर आप नहीं है सॉल्व करने के लिए बार बार इस तरह के क्वेश्चंस को, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा आपने सॉल्व नहीं किए हैं, तो आप क्या करिए, इसको टी डेज मान के करिए, टी डेज माना टी, टी मान के टी दिनों का कार्य, टी दिन तक कार्य किया, ऐसे करके करिए।
दो अभाज्य संख्या, अब लघुत्तम समापवर्त है, लघुत्तम समापवर्त क्या होता है? दो अभाज्य संख्या के एक्स के वाई। जब भी हमको नंबर दिख दिखता है मैं इसका फैक्टराइजेशन करता हूँ, छः छः बारह सात उन्नीस, नहीं कट रहा है, सात से देखो तो सात और सात नौ तिरसठ और चार, नहीं कट रहा है, छः छः बारह सात उन्नीस, नौ से भी नहीं कट रहा है, तो ये क्या होगा, इसके पास का नंबर ये बीस गुणे तीस कर देते तो छः सौ हो जाता ना, बीस गुणे तीस छः सौ हो जाता। अब ये तो बड़ा नंबर है और सात यूनिट डिजिट पे है, तो ये तीस से हम कम, इसको तीस को कम ले जाए, क्योंकि अगर देखो सपोज करो मैं इसको कम कर दूँ, इसको सत्रह कर दूँ, इसको तैंतीस कर दूँ, तीन इसको कम किए तीन इसको बढ़ा दिए, तो सत्रह तीन इक्यावन एक, सत्रह तीन इक्यावन एक बावन, ये कम हो गया वैल्यू, हमको छः सौ से अधिक चाहिए, तो इसको भी कुछ बढ़ाओ, इसको तेईस कर दो और इसको थोड़ा ही सा कम करो, नौ कर, उनतीस कर दो, क्योंकि बोल रहा है ना ये प्राइम नंबर होने चाहिए। तो बीस के पास का प्राइम, प्राइम नंबर क्या है, तीस है, हमको प्राइम नंबर चाहिए तभी तो हम लोग बताएंगे कि भाई इसका इतना मल्टीपल है। ये देखो प्राइम नंबर्स का फोकस होता है ना, के एक्स के वाई एक्स वाई क्या है यहाँ प्राइम नंबर, दो नंबर अगर हम लोग को मानना होता है तो के एक्स के वाई मानते हैं, या मैंने माना नहीं। और इनका एलसीएम क्या हो जाएगा के एक्स वाई, और एच सी एफ क्या हो जाएगा, बताया था ना एच सी एफ डिवाइड करता है, तो एक्स वाई हो, के हो जाएगा H C F, L C M को ऑलवेज एच सी एफ डिवाइड करता है। तो इसको फैक्टराइज करना था, नौ तीन सत्ताईस हो गया, चेक भी कर सकते हो, ये आता होगा, बीस बीस या चार सौ कर लेना। तो बोला y की वैल्यू बताओ, x ग्रेटर देन y है, तो यानी x क्या है ग्रेटर देन y, यानी x उनतीस और y क्या है तेईस है। तो उनतीस गुणे पाँच करोगे तो क्या हो जाएगा, उनतीस गुणे पाँच माइनस तेईस गुणे तीन, तेईस गुणे तीन क्योंकि पूछा है यहाँ पे कि five x minus three y की वैल्यू बताइए, तो पाँच दूनी का दस सौ हो गया, पंद्रह पैंतालीस माइनस तीन, तीन दूना का साठ करोगे तो ये चालीस हो गया, और तीन तीन नौ, ये नौ कम करना है तो पन कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, ये x है, ये x था ना, five y minus three x था, five y minus three x, तो ये ट्वेंटी नाइन था, ये ट्वेंटी थ्री था, तो सौ तो था ही, फिर तीन पाँच पंद्रह हो जाता यहाँ, और यहाँ क्या था साठ होता ही, बीस तीन साठ, और नौ, नौ तीन सत्ताईस माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाता, तो ये चालीस मिल जाता, और ये सत्ताईस है <clears throat> तो चालीस और पंद्रह पचपन, पचपन में से सत्ताईस गया, सत्रह में से पाँच गया, साठ हो गया ना, चालीस बच गया तो ये पचपन हो गया, सत्ताईस कम करोगे, पंद्रह में सात गया आठ, ट्वेंटी एट, यूनिट डिजिट पर आठ आएगा और पॉजिटिव साइन के साथ आएगा, एक ही ऑप्शन है। तो यहाँ पे बस यही था कि इसको सिंप्लीफाई करना था, तेईस और उनतीस प्राइम नंबर पे फोकस करना था। मैं नंबर्स को जनरली सिंप्लीफाई करता हूँ। करते हैं सेशन को नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे।